हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। बच्चों, आज हम करने वाले हैं क्लास एट का चैप्टर बल तथा दबाव, यानी कि आपका जो चैप्टर है Force एंड Pressure, उसे आज हम करने वाले हैं वर्कशीट की मदद से। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं इस चैप्टर को। तो बच्चों सबसे पहले एक चीज़ समझ लीजिए, जब आप किसी चीज़ को जो कि चल रही है उसे रोकते हैं या किसी रुकी हुई चीज़ को चलाने की कोशिश करते हैं, तो हम अपने दैनिक जीवन में क्या उपयोग कर रहे हैं? अपने दैनिक जीवन में हम बल का या Force का उपयोग कर रहे हैं। लिखा भी हुआ है, क्या लिखा हुआ है बच्चों यहाँ पे? In our daily life we make things move by pushing them, we stop moving और चेंज डायरेक्शन और shape of object by applying force. यानी दैनिक जीवन में हम वस्तुओं को धक्का देना देकर चलाते हैं, हम वस्तुओं को रोकते हैं या बल लगाकर वस्तुओं की दिशा का या आकार को बदलते हैं। अब जब किसी वस्तु पे बल लगता है बच्चों, तो समझना जरूरी है कि बल क्या है। तो बल क्या है बच्चों या Force क्या है? Force is defined as push और पुल ऑन एन ऑब्जेक्ट। वस, किसी वस्तु पर लगने वाला धक्का या खिंचाव बल कहलाता है। आपको कुछ छोटे-छोटे उदाहरण दिए हुए हैं बच्चों यहाँ पे। उदाहरण क्या दिए हुए हैं कि बल के द्वारा किसी गतिशील वस्तु की या किसी वस्तु की डायरेक्शन को चेंज करना या change the direction of moving object. अब इससे क्या कर सकते हैं हम? शेप ऑफ ऑब्जेक्ट, वस्तु का आकार बदल सकते हैं बच्चों। फिर किसी वस्तु को मूव कर सकते हैं, रेस्ट से मूव पे ला सकते हैं, यानी कि उस रुकी वस्तु को चला सकते हैं। और क्या कर सकते हैं बच्चों? वस्तु की गति को कम या बढ़ा सकते हैं बच्चों। ठीक है, तो इसके कुछ आपको फिर दिए हुए हैं क्वेश्चन आंसर। वो क्या है बच्चों? पहला है व्हाट इज Force, बल क्या है। तो हमने अभी क्या देखा था बच्चों? Force is defined as push और पुल, किसी वस्तु पर लगने वाला धक्का या खिंचाव को बल कहते हैं बच्चों। ठीक है, फिर है व्हाट कैन Force डू और what are its effect when applied on an object. किसी वस्तु पर लगने, बल लगने पर क्या-क्या प्रभाव हो सकते हैं। तो गति की दिशा बदल सकती है, चेंज इन डायरेक्शन हो सकता है बच्चों। शेप बदल सकता है, यानी कि वस्तु का आकार बदल सकता है। रुकी हुई वस्तु चल सकती है, यानी वो जो रेस्ट में वस्तु, जो ऑब्जेक्ट है वो चलना शुरू कर सकती है। इंक्रीज और डिक्रीज स्पीड कर सकते हैं मूविंग ऑब्जेक्ट की, वस्तु की गति को बढ़ा या घटा सकते हैं बच्चों। फिर क्या दिया हुआ है? Classify the following action as push और pull, put tick mark in the appropriate situation. यानी धक्का या खिंचाव है उसको बताना है आपको। तो पहला इसने क्या दिया है? किकिंग ए बॉल, गेंद को मारना, तो हम क्या कर रहे हैं? धक्का दे रहे हैं। फिर है मूविंग ए लोडिंग कार्ट, सामान की लदी हुई गाड़ी को ले जाना, तो ये है बच्चों खिंचाव आपका, इसमें हम खींचना पड़ेगा।
फिर है iron pin attracted to magnet, लोहे की पिन का चुंबक की ओर आकर्षित होना बच्चों, तो ये भी खिंचाव है बच्चों, क्योंकि वो खिंचता है, पुल है बच्चों ये, ठीक है। फिर है दरवाजा बंद करना, तो दरवाजा बंद करना आपका पुश है बच्चों, क्योंकि धक्का दे करके हम दरवाजा बंद करते हैं बच्चों, ठीक है। फिर है ड्राइंग वाटर फ्रॉम वेल, कुएँ से बाल्टी में पानी निकालना, तो ये खींच करके निकाला जाता है, ये पुल है बच्चों। और आखिरी वाला है आपका बच्चों थ्रोइंग ए स्टोन, ठीक है, पत्थर फेंकना, तो ये धक्का दे करके फेंकते हैं हम, ठीक है, या पुश करके। चलिए अब अगला पार्ट देखते हैं इसका वर्कशीट का बच्चों। अब बात आती है बच्चों कि जो पुश और पुल है वो Force है, यानी कि धक्का और खिंचाव हमारा बल कहलाता है। तो इसका कुछ परिमाण और दिशा होगी, यानी मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन होगा, क्योंकि Force क्या है, फिजिकल क्वांटिटी या भौतिक राशि है बच्चों, ठीक है। और ये क्या करती है कि पुश और pull that can change the state of motion of an object और can change the shape और साइज ऑफ ऑब्जेक्ट, यानी किसी वस्तु की गति या स्थिति और आकार को बदल सकती है ये। तो ये क्या है, बल परिमाण और दिशा के बारे में जानने में मदद करती है, यानी बहुत मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन होते हैं इसमें। अब डायरेक्शन कैसे देख सकते हैं, बल की दिशा कैसे पता चल सकती है कि किसी वस्तु को जिस दिशा में धकेला खींचा जाता है वो बल की दिशा कहलाती है, यानी the direction in which an object is moved, pushed और पुल्ड इज कॉल्ड डायरेक्शन। अब मैग्नीट्यूड कैसे है, ठीक है, बल का परिमाण का मतलब है किसी वस्तु का ऊपर कितना बल लगाया गया है, यानी magnitude of force means how much force is applied on the object and the strength of force usually expressed is in magnitude. जैसे हम स्पीड जितनी ज़्यादा होगी उतनी स्पीड ज़्यादा बताते हैं। मान लीजिए एक स्पीड है 10 किलोमीटर पर आवर, यानी 10 किलोमीटर प्रति घंटा। अब इसका कंपैरिजन करें 80 किलोमीटर प्रति घंटे से या 80 किलोमीटर पर आवर से, तो 80 वाली ज़्यादा होगी, 10 वाली कम हो गई। तो इसी तरह से हम Force को भी डिफाइन कर सकते हैं कि अगर 10 न्यूटन, क्योंकि इसे न्यूटन में, न्यूटन जो इसकी यूनिट है उसमें एक्सप्रेस किया जाता है, तो 10 न्यूटन Force कम है, 80 न्यूटन ज़्यादा है बच्चों, ठीक है। नीचे वही चीज़ दे रखी है आपको कि the unit of force is newton, it means we can measure force in newton which is expressed in N, यानी इसे एन के द्वारा दर्शाया जाता है। एक बल को प्रबलता आमतौर पर इसके परिमाण द्वारा मापी जाती है, इस बल की इकाई है न्यूटन, उसे एन के द्वारा व्यक्त किया जाता है और बल किसी वस्तु की गति या स्थिति को बदल सकता है बच्चों। अच्छा, अब कुछ बेसिक टर्म्स दिए हैं बच्चों इसमें, यानी कि जब हम दो आदमी जैसे दिखाया हुआ है यहाँ पे किसी एक वस्तु पर बल लगाएँगे तो एक स्थान पर बल लग रही है, यानी एक डायरेक्शन में बल लग रहा है यहाँ पे, तो क्या होगा, दोनों के बल, इसका और इसका बल जुड़ जाएगा। यानी if two forces are acting on a body on the same direction the net force is the same of two forces. यानी किसी वस्तु पर एक ही दिशा में लगाया गया बल जो दोनों के दोनों जुड़ जाते हैं। अब और क्या बताया बच्चों इसने कि अगर कोई अपोजिट डायरेक्शन में यानी विपरीत दिशा में बल लगाया जाए तो दोनों के अंतर के बराबर होगा बल। यानी कि अगर इधर से आठ न्यूटन लग रहा है और एक साइड से पाँच न्यूटन लग रहा है तो तीन न्यूटन बल इस तरफ जाएगा। ठीक है, ये चीज़ बताइए इसमें। और आखिरी क्या कह रहा है बच्चों, if the two forces are equal in the amount and opposite in direction the net force on the body will be zero. यानी यदि दोनों पर बराबर बल मात्रा और विपरीत दिशा में लगे तो बल शून्य हो, होकर के कोई मूव नहीं करेगा, जैसे कि टग ऑफ वार में या फिर रस्साकशी के खेल में दिखाया गया है। अब इसमें ऊपर वाली कंडीशन में एक चीज़ और समझ लीजिए बच्चों, जिस डायरेक्शन में बल ज़्यादा होगा उस डायरेक्शन में या उस दिशा में वो वस्तु चल पड़ेगी। ठीक है, जब कोई बल बराबर होगा तो वो कहीं मूव नहीं करेगी। ठीक है, और अगर किसी एक ही दिशा में बल लगाया जा रहा है तो उनका बल का जोड़ कर दिया जाएगा। अब इसमें भी कुछ क्वेश्चन आंसर दिए हैं बच्चों, क्या दिया हुआ है, धक्के या खिंचाव को क्या कहते हैं हम, बल कहते हैं, यानी पुश और pull is called force. A dash can change the state of motion of an object. Dash किसी वस्तु की गति या स्थिति को बदल सकता है, तो बल या फोर्स किसी वस्तु की गति या स्थिति को बदल सकता है। Force has both magnitude and direction, यानी बल में परिमाण और दिशा दोनों होती है। The strength of force is usually expressed by its unit. ठीक है, किसी बल की प्रबलता को आमतौर पर उसके यूनिट द्वारा या मैग्नीट्यूड द्वारा, ठीक है, परिमाण द्वारा व्यक्त किया जाता है बच्चों। ठीक है, the unit of forces, बल की इकाई है न्यूटन, जिसे एन के द्वारा दर्शाते हैं बच्चों। फिर क्या कह रहा है बच्चों, if two forces of 5 newton and 3 newton are acting on a body in the same direction resultant force will be. यदि 5 और 3 न्यूटन का के दो बल किसी वस्तु पर एक ही दिशा में कार्य कर रहे हैं तो परिमाण बल कितना होगा। तो बच्चों हमें पता है कि एक ही दिशा में काम करने पर दोनों बल जुड़ जाएँगे। तो यहाँ पे एक है 5 पहला बल, दूसरा है 3 न्यूटन का बल, तो ये दोनों हो गए 5 और 3 8 न्यूटन का बल हो गया बच्चों। फिर क्या है, if two forces of 5 newton and 3 newton are acting on a body in opposite direction the resultant force will be. यदि 5 और 3 न्यूटन का बल किसी वस्तु पर विपरीत दिशा में कार्य कर रहा हो तो परिमाण बल कितना होगा। तो दोनों के कितने, दोनों के अंतर के बराबर होगा तो बच्चों, है ना, या दूसरी वाली कंडीशन में हमने देखा था। तो 5 माइनस तीन हो गया 2 न्यूटन। ठीक है, तो ये 5 न्यूटन वाली दिशा में मूव करेगा ऑब्जेक्ट, यानी 5 दिशा न्यूटन वाली दिशा में चलेगा। चलिए अब बात आती है कि जो वस्तु है उस पर जब कोई बल लगाया जाए तो दिशा का परिवर्तन कैसे करती है, ठीक है, या उसके आकार का परिवर्तन कैसे करती है, Pressure जिसे बोलते हैं, दाब जिसे बोलते हैं बच्चों, उसके बारे में समझना है हमें। तो होता क्या है कि Force applied on an object in the same direction add to another can change the speed और शेप ऑफ एन ऑब्जेक्ट। यानी किसी वस्तु पर बल लगाया गया है, अब वो बल क्या है, उसकी गति को बदल सकता है, उसकी दिशा को बदल सकता है और विपरीत दिशा में भी काम कर सकता है। गति की विपरीत दिशा में जब काम करेगा तो गति को कम करेगा बच्चों यहाँ पे, यानी कि जो स्पीड अगर तेज होगी और उसके अपोजिट हम बल लगा रहे हैं तो वो क्या करेगा, स्पीड को कम कर देगा। ये चीज़ बताई गई है। अब इसके कुछ एग्जाम्पल दिए हुए छोटे छोटे बच्चों आपको। फॉर एग्जाम्पल उदाहरण कि एक गोलकीपर गोल को बचाने के लिए बॉल की तरफ कूदता और उछलता है, उसके द्वारा लगाया गया बल गेंद को रोक सकता है या उसकी दिशा को बदल सकता है और गोल होने से बचा सकता है। यानी कि एक गोलकीपर डाइव्स और jumps to save the goal, the force applied by him can stop, deflect the ball, saving the a goal being scored. यानी कि वो क्या करता है, अगर वो अपने आप पूरी पूरी बॉल को रोक लेता है तो स्टॉप हो जाती है बॉल, उसको धक्का देकर कहीं और फेंक देता है तो भी वो बॉल को जो है किसी और डायरेक्शन में चेंज कर देता है। तो इससे क्या कर रहा है, वो गोलकीपर गोल को बचा रहा है बच्चों, ठीक है। अब दूसरा जो बच्चे खेलते हैं टायर को चलाने वाला बच्चों, तो वो क्या करते हैं, टायर को तेज चलाने के लिए बार बार एक ही गति की दिशा में धक्का मारते हैं उसे, है ना, डंडी से मारते हैं जो। तो वो क्या कह रहा कर रहा है बच्चों कि force applied on a specific direction start resulting in the movement of an object. यानी कि मूवमेंट होना शुरू हो जाता है, गति की होनी शुरू हो जाती है किसी एक वस्तु में जब किसी एक खास डायरेक्शन में उसको बल दिया जाए। अब एक चीज जो आ जाती है क्या कि एक change is in either the speed of an object और the direction of motion और both is described as change in state of motion. यानी किसी वस्तु की गति या उसकी गति की दिशा में या दोनों की में परिवर्तन की वस्तु की अवस्था को हम क्या कहते हैं, उसके अवस्था में परिवर्तन कहते हैं बच्चों। अब एक छोटा सा उदाहरण और है इसमें, क्या दिया हुआ बच्चों, There are also some situations in which objects are not free to move. For example, pressing a lump dough with hands or rolling a ball of dough to make chapati. The application of forces in this case led to change in shape of an object. यानी कुछ परिस्थितियां ऐसी भी होती हैं जिनमें वस्तु की गति के लिए स्वतंत्र नहीं होती, जैसे कि आटे की लोई को हाथ से दबाना और उससे चपाती बनाना, आटे को चपाती बनाने के लिए बेलना। ऐसी स्थितियों में लगाया गया बल वस्तु के आकार में परिवर्तन करता है। यानी कि ये क्या बता रहा है बच्चों, हम बल का प्रयोग किस लिए कर रहे हैं, दाब के लिए भी कर रहे हैं बच्चों। अब कुछ एग्जाम्पल दिए हैं बच्चों आपके, जरा उन्हें देख लेते हैं।
एग्जाम्पल तो आपने देख लिया, अब जो क्वेश्चन आंसर है उन्हें देख लेते हैं बच्चों। एग्जाम्पल जरा वापस बता देता हूँ आपको फिर भी। गोलकीपर का बॉल को रोकना और डायरेक्शन को चेंज करना, एक डायरेक्शन मूव कराना, और इसे change of state of motion कहते हैं। और क्या कर सकते हैं हम, Force को अप्लाई करते हुए Pressure के द्वारा किसी ऑब्जेक्ट की जो स्पेसिफिक साइज और शेप है उसे चेंज कर सकते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर वन है आपका, give two examples of situation in which there is change in state of motion of an object due to force. दो स्थितियों के उदाहरण जिसमें दीजिए जिनमें बल के लगने के कारण किसी वस्तु की अवस्था में परिवर्तन होता है। तो ये दोनों उदाहरण है बच्चों हमारे पास, गोलकीपर वाला और टायर वाला। फिर है state the effort of force in following situation. निम्नलिखित, तो निम्नलिखित स्थितियों में बल में के प्रभाव को पहचान करके हमें लिखनी है। क्या आकार में परिवर्तन, गति में परिवर्तन, दिशा में परिवर्तन, क्या हो रहा है ये बताना है। Squeezing a piece of lemon, यानी नींबू के का एक टुकड़ा निचोड़ना, ये क्या कर रहा है, आकार में परिवर्तन कर रहा है, चेंज इन शेप कर रहा है बच्चों। A batsman hitting a ball, ये चेंज इन डायरेक्शन कर रहा है, यानी कि क्या कर रहा है ये, एक बल्लेबाज द्वारा गेंद को मारना, दिशा में परिवर्तन कर रहा है। फिर है a car is stopped by applying brake, तो ये चेंज इन स्पीड है, यानी कि एक कार का ब्रेक लगाने पर रुक जाना, गति में परिवर्तन हो रहा है बच्चों। फिर है एक blacksmith hammers a hot piece of iron, यानी लोहार द्वारा हथौड़े से लोहे के एक गर्म टुकड़े को पीटना, ये क्या कर रहा है बच्चों, ये आकार में परिवर्तन कर रहा है वापस से, ठीक है। फिर तीसरा क्वेश्चन आपका, give two examples from your surrounding where force can change the direction and state of motion. अपने आसपास में ऐसे उदाहरण दीजिए जिससे बल की गति की दिशा और अवस्था में बदलाव होता हो। तो बच्चों पहली चीज तो आपको उदाहरण के तौर पे ये चपाती वाली मिल गई, ठीक है। दूसरी क्या कर सकते हो आप, दूसरी आप लिख सकते हो जो आटा बनाने वाला होता है प्रोसेस, ठीक है। आटा बनाने वाले प्रोसेस में भी क्या करते हैं हम, उसे प्रेस करके अपने शेप के ज़रूरत के हिसाब से शेप देते हैं बच्चों, ठीक है। फिर आपका question number four, what will happen if applied force in in the direction opposite to the direction of motion. यदि क्या होगा यदि लगाया गया बल वस्तु की गति की दिशा के विपरीत दिशा में, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा बच्चों, गति में परिवर्तन होगा, चेंज इन स्पीड होगा, और चेंज क्या करेगा, उस वस्तु की गति को कम करता चला जाएगा और एक स्थिति ऐसी आएगी कि वस्तु चलना बंद कर देगी बच्चों। तो ये बच्चों आपका क्वेश्चन जो ये चैप्टर था वर्कशीट के थ्रू समझाने का पूरा हो गया बच्चों, वर्कशीट क्योंकि कंप्लीट हो गई है। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.